Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं स्टील सेक्टर की एक दिग्गज कंपनी टाटा स्टील लिमिटेड के बारे में। दोस्तों देखिए, समय हो रहा है तीन बजकर सत्रह मिनट और देखिए स्टॉक को देखिए गिरावट का सिलसिला यहाँ पर जारी देखने को मिल रहा है। ढाई परसेंट के करीब गिरावट यहाँ पर हमें होते हुए दिख रही है। ग्यारह सौ छियासी रुपये चालीस पैसे पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। दोस्तों बात करें बाइंग एंड सेलिंग क्वांटिटी की तो साफ तौर से देख सकते हैं सेलिंग प्रेशर यहाँ पर हावी होते हुए देखा गया है। डिलीवरेबल क्वांटिटी 28% की मात्र डिलीवरेबल क्वांटिटी यहाँ पर उठाई जा चुकी है। तो दोस्तों फटाफट से डिस्कस करते हैं इसके चार्ट्स के बारे में और जानते हैं क्या रणनीति हमको अपनाकर चलनी चाहिए। ये देखिए दोस्तों आपके सामने टाटा स्टील का डेली चार्ट हमने लगाया हुआ है। भयंकर गिरावट स्टॉक में हमें देखने को मिल रही है। ऊपर अगर इसका हाई देखें दोस्तों तो इस स्टॉक ने एक हाई बनाया था पंद्रह सौ तैंतीस रुपये चालीस पैसे का हाई। उसके बाद से देखें तो लगातार गिरावट के सिलसिला यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है और आज देखिए ग्यारह सौ छियासी रुपये के करीब स्टॉक ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। लगातार रेड बियरिश कैंडल्स यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर रणनीति की तो देखिए हमारे हिसाब से अगर आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो थोड़ा आपको वेट करना चाहिए क्योंकि फर्दर गिरावट यहाँ पर जारी रह सकती है। तो अभी बिल्कुल भी फ्रेश बाइंग का मौका ये बनता हुआ हमें नहीं दिखा दे रहा। दोस्तों जैसे ही फ्रेश बाइंग का मौका आता है हम एक फ्रेश वीडियो ज़रूर बनाएंगे आपके लिए, थोड़ा आपको वेट करके चलना चाहिए। और अब बात करेंगे होल्डर्स की जिन्होंने अपने पोर्टफोलियो में इस दिग्गज स्टॉक को होल्ड किया हुआ है। क्या आप होल्ड करके रख सकते हैं? दोस्तों देखिए लॉन्ग टर्म में देखें तो शानदार मुनाफा ये स्टॉक बनाकर देता है। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो डेफिनेटली आपको अपने पोर्टफोलियो में इसको होल्ड करना चाहिए। लेकिन अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हैं दोस्तों या फिर शॉर्ट टाइम फ्रेम के लिए ट्रेड करना पसंद करते हैं within for a week for a two week, तो दोस्तों डेफिनेटली आपको यहाँ से एग्जिट करना चाहिए क्योंकि गिरावट यहाँ पर जारी रह सकती है। लेकिन डरने की कोई बात नहीं है, फिर से जैसे ही बाइंग का मौका मिलता है तब आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। लेकिन अभी दोस्तों भयंकर गिरावट यहाँ पर हमें टाटा स्टील में देखने को मिल रही है। वैसे आज बात करें तो बड़े-बड़े दिग्गज यहाँ पर गिरते हुए हमको नज़र आ रहे हैं। अठारह नवंबर को भयंकर गिरावट आज के दिन हमें सभी stocks में देखने को मिल रही है। तो यही रणनीति आपको अपनानी चाहिए दिग्गज स्टॉक टाटा स्टील के अंदर। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो दोस्तों यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।